आज मैं आप लोगों को उपसर्ग पढ़ा रही हु heh वैसे उपसर्ग की klas नहीं आपको पहले पढ़ा चुकी हूँ जो classes हमारी 24 klas पहले हमने उपसर्ग के बारे में पढ़ा था तो वहां मैंने उपसर्ग की परिभासा बताई थी और आपको सब्द के अंदर उपसर्ग पहचानना बताया था यहां आगे सुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात और साफ क्लियर कर देती हूं अक्सर मैंने दिखा है विध्यारती कमेंट करते रहते हैं कि इस सब्द में उपसर्ग बताईए इस सब्द में बताईए तो हमेशा एक बात याद रखिए चाहे संदी हो समास हो उपसर्ग हो या प्रत्य हो ये चारों सब्द हमारे ऐसे सब्द हैं जो हमें हर सब्द में नहीं पाई जाते यानि आप अगर ये कहें कि कोई भी सब्द उठा ले जैसे दुकान आपने उठा लिया और आप कहें कि दुकान में कौन सा उपसर्ग है तो दुकान में कोई उपसर्ग नहीं है जबकि आप यह कहेंगे कि अगर देखने के लिए आप देखेंगे तो दिया रहता है, जैसे सब्द लिखा है, दुकान, आब इसमें दू आपको यह उपसर्ग दिखाई दे रहा है, तो बहुत सारे लोग यह कहने लग जाते हैं कि दुकान सब्द के अंदर उपसर्ग दू ह नहीं इसके अंदर कोई उपसर्ग नहीं है, ये बात मैं आपको अच्छी तरह से समझा चुकी हूं, जो उपसर्ग की पहली क्लास मैंने आपको दी है, उसमें, अगर आपने वो नहीं देखी है, तो एक बार जाके वहाँ पर देखिए, वहाँ समझे यहां पर आपको, अब जो आपके एक्जाम में उपसर्ग पूछा जा रहा है उस चीज को बता रही हूं कि एक्जाम में किस तरह से पूछे जाते हैं तो यहां पर हम देखते हैं कि उपसर्ग हमारा कौन सा सब्द होता है तो उपसर्ग हम उन सब्दांस को कहते हैं अब आपको पता है कि यह एक सब के आगे जुड़ा हुआ होता है यहाँ पर और इसी को हम क्या कहते हैं उपसर्ग कहते हैं उदारण के तौर पर जैसे मान लो हम लेते हैं हमारे सामने एक सब्द है भ्रह्मण इस भ्रह्मण सब्द के आगे हमने एक सब्द उपसर्ग परी जोड़ दिया तो यह नया सब्द क्या बन कर आया परी भ्रह्मण आया तो यही हमारा उपसर्ग था इसके साथ ही साथ मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि जो आपके उपसर्ग सब्द होते हैं उनकी पहचा पैसे करेंगे कि उपसर्ग का भावार्थ और मूल सब्द का अर्थ इन दोनों का जो अर्थ और भावार्थ है वो नए सब्द के अंदर होना चाहिए जैसे इसका नया सब्द हमारा बना परिभ्रमन तो परी भ्रमन का मतलब क्या होता है? चारो और गूमना भ्रमन का अर्थ होता है गूमना और परी का मतलब होता है चारो और तो आपको पता चल गया यानि जो परी भ्रमन सब्द हमारा बना है ये परिभ्रमान सब के अंदर इन दोनों ही टुकडों का अर्थ नहित है तो इसी आधार पर ये उपसर्ग है अने था अगर इस सब में ऐसा नहीं होता तो ये उपसर्ग विदी से नहीं बना होता इस चीज़ को मैंने आपको पहली क्लास में बताया है डेटेल से बहुत उसमें लगबग 10-15 मिनट की आपकी वो क्लास है तो आप वहाँ जाकर इसको समझ लीजिए अब हम उपसर्ग में आगे आते हैं जो हमें उपसर्ग के बारे में सीखना है अपने परिक्षाओं के लिए ठीक है चलिए देखते हैं उपसर्ग की परिभासा दी है इसमें कुछ विसेश बाते हाला कि लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था एक बार फिर से आपको बता देती हूँ जहां यहां पर दिया हुआ है प्राय संस्कत में 22 और हिंदी में 13 और उर्दू में 19 उपसर्ग है यह fact question है आपके exam में सीधर सीधर पूछ लिया जाता है तो इसको आप याद रखिएगा इसके बाद यहां पर दिया है कि प्राय उपसर्ग विदी से बने नए सब्द का अर्थ उपसर्ग के भावार तता मूल सब्द के अर्थ के आसपास होता है यह मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ इस बात को उधारण नीचे दिया है दो उधारण से हमने समझा है जिस तरह से सत्य दिया है सत्य का अर्थ होता है सच इसके आगे उपसर्ग जुड़ा आ, आ का भावार्थ होता है नहीं तो सब्द जो हमारा बनकर आया असत्य उसका अर्थ होता है जो सच नहीं तो यह असत्य जो शब्द है यह हमारा मोलविदी से बना है दूसरा हमारे सामने दिया है जैसे कीर्थी सब्द है कीर्थी का अर्थ होता है नाम यानि जो नाम प्रिसिद्धी जिसे हम बोलते हैं और अप इसके आगे हमने उपसर्ग लगाकर नया सब्द बनाया अपकीर्थी तो अपका जो भावार्थ होता है वो बुराई से होता है लगुता से होता है नीचता से होता है निम्निता से होता उलटा आता है, तो जब कीरती से, अप कीरती हमने जो शब्द बनाया, इसका अर्थ हो गया, बादनामी, यानि कीरती का मतलब प्रसिद्धी, और बादनामी इसका उल्टा हो गया, तो इसके अंदर अर्थ नहीं थाय, यानि ऐसा नाम जो क्या हो, बुरी बात के लिए फैला हो तो बदनामी तो दोनों ही सब्दों के यहाँ पर क्या आगे अर्थ आगे भावर्थ आगे तो यह बात आप समझ चुके हैं इसमें यह जो आझ जो क्लास दे रही हूं याद रखिएगा जो विद्द्धिती हमारे सब्जेक्टिव एक्जाम की तयारी कर रहे हैं। से कहते हैं उधारन सहीत समझाइए या उपसर्ग से कितने प्रकार के सब्द बनते हैं तो ऐसे प्रशन के लिए आज की ये क्लास आपकी सही रहेगी यहाँ पर हम देखते हैं उपसर्ग के उपसर्ग जो सब्द हैं उससे हम तीन प्रकार के सब्द प्रकट करते हैं यानि बन से अपना नोट्स बना सकते हैं सही तरीके से सबसे पहले देखते हैं हमारे सामने दिया है विलोम सब्द विलोम सब्द तो विलोम सब्द हमारा किस तरह से बनता है मूल शब्द दिया है हमारा मूल शब्द के आगे हमने उपसर्ग जोड़ा आ गमन गमन का विलोम हो गया आगमन गमन माने चले जाना आगमन माने आ जाना ठीक है उसी तरह से मान मूल शब्द है हमारा इसके आगे हमने उपसर्ग जोड़ा अप और इससे सब्द हमारा बन गया अपमान तो मान का मतलब इज़त सम्मान और अपमान का मतलब किसी की बेज़्जती कर देना विलोम हो गया उसका तो यानि हमें पता चलता है कि जो हमारे उपसर्ग हैं उनसे हम विलोम सब्द भी बना सकते हैं ठीक है अगला हमारा आता है परियावाची यानि हम उपसर्ग से क्या बना सकते हैं परियावाची अगला देखते हैं आगे सब्द या है आपका नई विशेस्ता वाले यानि तीसरा प्रकार होता है नई विशेस्ता जैसे नहीं तो सब्द से उसका विलोम बनता है और नहीं सब्द से उसका प्रयावाची बनता है इसमें एक नए ही अर्थ रखने वाले सब्द बनते हैं तो तीसरा प्रकार आत शब्द है कार का मतलब होता है करने वाला अब यहां कार का मतलब गाड़ी से नहीं है इसके आगे हमने उपसर्ग लगाया अधी और अधी में हमारा बन गया सब्द फिर अधिकार तो कार मतलब करने वाला अधिकार मतलब अपना हक दिखाने वाला तो इस तरह से नया सब्द बन गया इसके अंदर, अब इसी जब हम देखते हैं उपसर्ग जो हमारे तीन प्रकार के बताएं, अब हम देखते हैं कि संस्कत भासा में हमारे कौन-कौन से उपसर्ग दिये हैं, ध्यान रखिएगा इनको, जो हमारे संस्कत भासा के अंदर उपसर्ग दिये हैं, बाइस अधी, अनू, अप, अभी, अव, आ, उत, उप, दुर, दुस, दू, नी, निर, निश, परी, परा, प्रा, प्रती, वी, सम, सू, ये 22 हमारे संस्कृत के उपसर्ग हैं, आप इनको लिख लीजिए, नो डाउन कर लीजिए, आप देखिए, हमें क्या इनके सब्दों को जब हम इन उपसर्ग से नए शब्द बनाईंगे, तो हमें ध्यान रखना है, जैसे सबसे पहले दिया है, मैंने आपको इस तरीके से दिया है, ये PDF आप जो दिया सामने दिख रहा है आपको इनको उतार लीजे, आपको पता चलेगा, यहां हमारा उपसर्ग दिया है, उपसर्ग है अती, नीचे इसका भावार्थ दिया है, भावार्थ भी आपको जानना जरूरी होता है, कि किसी भी इस उपसर्ग का क्या भावार्थ होता है, भावार्थ आ गया इसका अधिक या उपर से आ गया है इसका देखो शब्द इससे निर्मित किस तरह से बनेंगे सब जैसे दिया है हमारा मूल शब्द है रिक्त इसके आगे हमने अती लगाया तो बन गया ये अती रिक्त फिर आगे दिया हमारा अधिक अधिक में हमने अती लगाया यह बन गया अत्यधिक फिर आचार में अती लगाया तो यह बन गया अत्यचार यहांपर आपको एक और विशेष बात सिखानी है आपने यह देखा कि जो अतिरीक्त है इसमे आपको जो उपसर्ग है वो इस पस्ड दिखाई दे रहा है ठीक है लेकिन जो अत्यधिक और अत्याचार इसमें आपको इस पस्ट नहीं दिखाई दे रहा है तो ये कैसे बना अब आपको यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो दोनों शब्द हैं हमारे इनके अंदर उपसर्ग विधी के साथ साथ संधी विधी का भी प्रियोग हुआ है अब आपके एक्जाम में यहाँ से कॉश्चन बन जाता है आपसे ऐसे जैसे सपोज करो आपको अत्यधिक शब्द दे दिया और आपसे पूछा गया कि अत्यधिक शब्द किस विधी से बना है उपसर्ग विधी से बना है, संधी विधी से बना है या दोनों से बना है तो ध्यान रखिए यदि अगर आपको उपसन में दोनों का उपसन दिया हो तो आपका आंसर दोनों होगा और अगर आपके option में बन लो चार option दिये और आपसे पूछ लिया गया कि संधी, समास, उपसर्ग या प्रत्य किस विधी से बना है तो याद रखिएगा आपको संधी लगाना पड़ेगा आप कहींगे कि मेडम आपने तो यहाँ पर लिखके दिखाया है फिर आप संधी क्यों बता रही है तो ध्यान आपको ये रखना है कि हमें प्रत्थम द्रस्टी में जो चीज नजर आती है हम उसका पर्चे उसी में करते हैं जैसे अत्यधिक सब्द के अंदर हमें प्रत्थम द्रस्टी में संधी नजर आती है क्योंकि यहाँ पर हमें य सब्द के बीचों बीच य और उससे पहले आधा वर्ण ये दिखाई दे रहा है जो ये किसकी पहचान मैंने आपको बताया है यंड संधी की पहचान बताया है तो एकदम इस पस्ट दिख रहा है अब इसके अंदर उपसर्ग हमें तब पता चलता है जब हम इसका संधी विच्छेद करते हैं कि इसके अंदर कोई उपसर्ग भी है इसी के ठीक उपर ये जो शब्द आपका लिखा है इसमें आपको जो उपसर्ग है इस पस्ट दिखाई दे रहा है तो जिन सब्दों में उपसर्ग इस पस्ट दिखाई दे रहा है तो वो आपका उपसर्ग से बन गया और जिसमें इस पस्ट संधी दिखाई दे रही है तो उसका आंसर आपको पहले संधी रखना होगा यदी option में दोनों हैं उपसर्ग, एवम, संधी तो आप answer फिर उपसर्ग और संधी दोनों से लगाएंगे चलिए आपको उपसर्ग के साथ साथ एक और नई बात सिखा दिये मैंने तो अब ये ध्यान रखिएगा आप निधी मेडम से क्लास ले रहे हैं और निधी मेडम से पढ़ने के बाद आपके exam में कोई question गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं आपको चारों तरफ की चीजों को बताती हूँ यानि जैसे भी question इससे बन सकते हैं आपको पढ़ाती उस तरीके से हूँ जिस तरीके से कि आपके एक बार जो चीज सीख ली वो आपके दिमाग में बैठ जाती है अब examiner चाहें जतने प्रकार से आपसे question पूछे आप तयार हैं पूरी तरह से इसलिए मैं हमिशा आपको कहती हूँ कि एकदम starting से पूरा सुरुवात से पढ़ो और सुरुवात से आप अगर मेरे पास class भी नहीं ले सकते मेरी offline की class नहीं ले सकते तो आप मेरी online class ले सकते हैं उसके लिए आप मेरा app डाउनलोड कर लीजी निधी academy नाम से app आता है आप वहाँ पर अपनी classes ले सकते हैं proper तरीके से हिंदी को एक बार पढ़ना है लेकिन ऐसा पढ़ना है कि पूरे जीवन याद रहे और अपनी आने वाली पिड़ी को भी हम अच्छे से हिंदी सिखा सके चलिए आगे बढ़ते हैं आगे हमारा इसमें आता है जैसे दूसरा उपसर्ग दिया है अधी अब इसके बाद मैं धीरे धीरे सारे उपसर्ग को आपको दिखा दे रही हूँ आप इने उतार लीजेगा अराम से रोक कर इसके बाद तीसरा है हमारा उपसर्ग अनू इसका भावार्थ है पश्यात समानता स्वयम पीछे अलग अलग हो सकते हैं भावार्थ हमारे एक से अधिक हो सकते हैं ध्यान रखिएगा इसके बाद स्रेष्ट पास अती अधिक्ता से रहेगा नेक्स सब्द है हमारा अब अब जो हमारा उपसर्ग है इसका भावार्थ है नीच हींता अनादर दूर अलपता अधिसे नेक्स है हमारा आ उपसर्ग है जिसका भावार्थ है तक उल्टा समेत आगे अगला देखिए अगला उपसर्ग है परी परी का भावार्थ आ जाएगा आसपास या चारोर इसके बाल अगला उपसर्ग नौवा उत भावार्थ हो जाएगा उपर उचा स्वेष्ट उत्तम नेक्स है उसके बाद दस्वा उप आ जाएगा इसमें निकट्ता गोण सहयक हींता इससे बनेगा नेक्स हमारा आता है उपसर्ग दुर इसमें हलंत लगा है आपको यह ध्यान देना है हलंत है नीचे यानि रा जो है वो आधा है इससे जब भी कोई हमारा शब्द बनेगा आचार के अंदर दुर लगा है तो क्योंकि यहां पर आ आया है तो आ रा को पूरा कर देगा इसलिए तो यहां पर हमारा यह शब्द जो रा है पूरा हो जाता है इसमें लेकिन जो नीचे जिसे गम लगाया है तो दुर गम तो यह रा हमारा आधा हो जाता है इस चीज को आ आता है दुहू, भावार्थ हमारा हो जाएगा, कठेन, बुरा, दुष्ट, आदी, एक बात और यहां पर ध्यान रखिएगा, जैसे दुहू प्लस साहस दिया है, तो दुष्षाहस दिया है, हमारा सब बना है आगे, उपसर्ग विधी आपकी सब के अंदर है, यानि दुष् यह दिया है, इसमें उपसर्ग लगा है, लेकिन अगर आप संधी पढ़ते हैं, तो संधी में विसर्ग संधी के नियम में इसमें परिवर्तन होता है, याद रखना दोनों तरह के सब्द हमारे चलन में होते हैं, आपको इसमें संधी तब बनानी है, जब इसमें परिवर्त और अगर इसमें परिवर्तन नहीं होता है तो ये शब्द हमारा फिर उपसर्ग विदी से बना होगा आप समझदार है इतनी चुटी चुटी चीजों को आप समझ लीजे अगर आपको फिर भी कोई कन्फिजन होता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए मैं आपको इसे अलग से समझा दूगी कि यानि जो आपका विसर्ग संदी में जो वह अलग नियम दिया है और यहां जो उपसर्ग का नियम है इन दोनों में आके क्या अंतर होता है और हमें क्या साफधानी रखनी है चलिए इसके बाद चौध है इसमें हमारा उपसर्ग है नी भावा निश इसका है बहुत रहीत या पूरा हो जाएगा शत्राव उपसर्ग हामारा परा इसका भावार्त हो जाएगा पीछे उल्ड़ा नादर पराया आधी इस टरह के भावारति इसके बाद 18 हमारों सद्थ है प्रों इसका भावारत आएगा अधिक आग 먼eg उपर याल यह स्क प्रतिक इकाई की जब बात करते हैं और इसका भावार्थ मुकाबले में भी आजाता है ठीक इस तरह से आगे आता है हमारा 20 में उपसर्ग है हमारा वी इसका भावार्थ भिन्नता हींता या असमानता से आजाएगा निक्स है 21 में सम और ये सम में हमारा पूर्ता सयोग या अच्छा जो पॉजिटिव होता है उस तरह से आता है 22 उपसर्ग है 22 वा उपसर्ग है हमारा शू और शू में हमारा अधिक या अच्छा इस तरह के इसके भावार्थ हैं और इस तरीके से आप इनके सब्दों को भी बना सकते हैं आगे बढ़ते हैं हिंदी के उपसर्ग की ओर हिंदी के अंदर हमारे कौन कौन से उपसर्ग 하기 और साम् ने आपका दिया हुआ है इसको आप नॉट müssen कर लिजेए इसके अंदर हमार अइख अ उसके बाद आता है अध के बाद है उन के बाद अब ये हमारे हिंदी के उपसर्ग है आप लोगों ने देखा होगा इसमें हो सकता है आपको कोई उपसर्ग संस्कत भासा में भी दिखा होगा तो याद रखिएगा हमारी हिंदी भासा के अंदर 60% जो सब्द हैं वो संस्कत भासा से लिए गए हैं तो कुछ संस्कत के उपसर्ग हम हिंदी में भी जोकातियों प्रियोग कर लेते हैं यानि वहां तो करते ही हैं लेकिन कभी-कभी हम हिंदी के बना कर भी करते हैं ये बात पिल्कुल ठीक वैसे ही है दादा जी ने जो बंगला बनाया था और आप जब पैदा हुए थे आपके पैदा होने पर दादा जी बड़े खुश थे और दादा जी ने कह दिया कि मेरा ये वाला बंगला मेरे इस सोनू मोनू का होगा तो आपने उसको अपनी प्रॉपर्टी म संसकत यानि जो हिंदी की दादी है उसने हिंदी के नाम कर दिये थी ठीक है चलिए आप समझदारे समझ गये हुँगे अब इनको भी आप इनके सब्द भी बना लेना इनके भावार्थ भी दिये हुए हैं यहां पर इनको देखिएगा इसके बाद लेते हैं हम उर्दू के उर्दू के उपसर्ग आते हैं। उर्दू में हमारे 19 उपसर्ग माने जाते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजेगा यह 19 उपसर्ग हमारे दिये हैं। कम, खुश, गैर, दर, ना, ब, बा, बर, बद, बे, ला, सर, हर और हम। याद रखिए आपने किताबों में इतना ही देखा होगा आता आपके एक्जाम में इतना ही है इसके बाद जो आपका अल, एन, फी, बिल, बिना जो दिया है ये वे सब्द आपके दिये हैं ये वे उपसर्ग हैं जो आपके एक्जाम में उतना जादा पूछे भी नहीं जाते हैं चलन में भी बहुत कम हैं जहां पर बहुत calls उर्दू बोली जाती है वो लोग इसको चलन में रखते है लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों की जानकारी के लिए यहां पर दे दिया है तो आप जानकारी के लिए इनको पढ़ लीजीए। एक्जाम में ने आपको पूरे 19 बता दिये जो कामता प्रशाद नहीं बताए हैं उनके अनुसार चलिए आगे अब इसमें आप सब्दों को देख लीजेगा कैसे इनके शब बनते हैं इनका भावारत देख लीजेगा आगे कुछ और पॉइंट आपके इसमें हैं जो आपको उपसर्ग के मेंस के लिए बहुत जादा महत्पूर है इनका स्क्रीन सॉट ले लिजी आपको ये याद करने के लिए आसान रहेगा ये हमारे एक्जाम में काफी पूछे जाते हैं जो हमारे सब्जेक्टिव एक्जाम हैं जिसके अंदर सब्डिप्टी जर्नल वाइस चीफ हैड इनको ह हमारी हिंदी भासा में आजकल अंग्रेजी भासा के शब्द बहुत जादा प्रियोग हो रहे हैं तो इस वज़ा से ये हमारे एक्जाम में भी पूछे जाते हैं इसके बाद कुछ ऐसे उपसर्ग हैं जो हमें ये नहीं पता कि ये कौन सी भासा से हमारे हिंदी में सामिल तो आप इन उपसर्ग के बारे में भी अपनी जानकारी रख लीजेगा ये डारेक्ट नहीं पूछे जाते लेकिन हमारे वरतनी शुद्धी करण या फिर हमारे संधी या फिर हमारे समास आदी सब्दों में इनका प्रियोग होता रहता है तो ये हमारे सामने आते रहते हैं इसलिए हमें इनके बारे में पढ़ना चुरूरी है ठीक है आप इसे देख लीजिए ये आपके उपसर्ग है जो आपको यहां पर दिये मैंने तो आपको ये अच्छी तरह से समझ में आगे होंगे और याद रखिए आप इनको अच्छे से नोट डाउन करके अच्छी तर एक बार फिर से धोरा रही हूं सारे सब्द उपसर्ग विधी से नहीं बने होते हैं हमारी हिंदी भासा के अंदर जो हमारा सब्द कोश है उस सब्द कोश के अंदर कुछ ही शब्द हमारे ऐसे हैं जो उपसर्ग विधी से बने हैं इसलिए ध्यान रखिएगा आप लोग ज देते हैं बहुत सारे शब्दों को कि इसमें उपसर्ग बताईए इसमें संधी बताईए कुछ ऐसे सब्द आप देते हैं कि जिनें पढ़कर मुझे हसी आ कि आप रूल को सायद ध्यान से ही नहीं पड़ते अगर किसी शब्द के अंदर आपको उपसर्ग का रूल नहीं मिल रहा है तो वो शब्द अपने आप में एक सार्थक सब्द होगा मैं समझती हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी यह वीडियो अगर आपको पसं सके धन्यवाद